आपको बता दे ये रिपोर्ट्स काफी ज़्यादा जगों पर प्रकाशित हुई है वहीं अंतराश्टी उडाने फिर से शुरू होने पर लगातार जो यहाँ पर काम है वो चल रहा है हाला कि अभी फिलहाल के लिए 31 जुलाई तक इनको सस्पेंट कर दिया गया है दूसरी खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं जो कि मसकट से निकल कर आ रही है आपको बता दें कि ओमान के लिए काफी ज़दा जो गुडाने उसको बढ़ा दिया गया है आपर कुछ नई गुडानों को जोड़ा गया है बताना चाहेंगे यह जो नई गुडाने जोड़ी गई है यह 10 जुलाई को मसकट से हैदराबाद 12 जुलाई को मसकट से हैंदाबाद अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं जो कि निकल कर आ रही है बृटीस एरवेज की तरफ से आपको बता दे बृटीस एरवेज सनिवार 4 जुलाई 2020 से जो अपने लंदन के हित्रो वाला टर्मिनल 5 है वहाँ पर जो अपने लाउंज है उनको खोल देगा हाला कि यहाँ पर काफी ज़्यादा इस्टिक्ट रिस्टिक्शन के साथ यह जो काम है वो किया जाएगा और जो लाउंज है वो खोले जाएंगे अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं जो कि निकल कर आ रही है साउथ अफरिकान एरवेज की तरफ से आपको बता दे साउथ अफरिकान एरवेज यहाँ पर जो गॉर्मेंट है वहाँ की उन्होंने इद्गम साफ मना कर दिया है अगली खबर की तरफ आगे बढ़ते हैं जो कि अमेरिकान एरवेज की तरफ से निकल कर आ रही है आपको बता दे अमेरिकान एरवेज साथ जुलाई से अपने लंदन हित्रो वाले परचालन को टर्मिनल 5 पर ले जाने के लिए तयार है इस कदम में अमेरिकी वाहक अपने ऑनवर्ड पार्टनर्स इबेरिया और ब्रिटीज एरवेज के साथ जो है वो अस्थापित करेगा हाल ही में हित्रो वाइड़े पर टर्मिनल के बीच बहुत सारे अंदोलन हुए हैं जो वर्तमान महामारी के कारण मांग में भारी गिरावट को देखते हैं तो दूस्तों ये है कम्प्लीट डीटेल अभी तक कि कैसी लगए आपको कमेंट करके बताईए अगर आपका कोई भी सवाल चुजा या सरजेशन है तो आप हमें बेशा कमेंट सिक्षन में दे सकते हैं वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आप देखरें इंडिन गुरु में हूँ आपका दोस्त तुनायक फिर मिलने के आशा करते हूँ के लिए विदा लेना साओंगा तिल दिन जैहींद वन्दे मात्रूम